नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel BEERU ACADEMY पर। डियर सभी का स्वागत है अपने ही YouTube channel पर। डियर बात करेंगे जो नए शिक्षा आयोग के गठन को हरी झंडी दी गई है माननीय योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा, उसकी क्या सच्चाइयाँ हैं। जो टेट के एक बटा चार अंकों को ऐड करने की बात की जा रही है नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती पर, आखिर उस बात पर कितनी सच्चाई है। बात करेंगे शिक्षक भर्ती के लिए जो आंकड़ा जो है मांगना शुरू कर दिया गया है। बात करेंगे मध्य प्रदेश में आखिर बीएड के छात्रों का भविष्य किधर घूमेगा। बात करेंगे बीएड विवाद पर जो कहीं ना कहीं अर्ली हियरिंग के लिए एप्लीकेशन लगाई गई थी, उस संदर्भ में क्या कुछ हुआ। तो अगर आप इन सारे मुद्दों से प्रभावित हैं तो वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा, एक एक डाउट आपका अवश्य क्लियर होगा। जितने साथी चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। आइए आपको दिखाते हैं पूरा मामला। डियर आपकी स्क्रीन पर लगा हुआ है शिक्षकों की भर्ती के लिए एक आयोग का गठन। बिल्कुल ये बात बिल्कुल सही है, एक आयोग के गठन की बात की गई है माननीय योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा, और उन्होंने उस आयोग की बात की है जिस आयोग से कहीं ना कहीं जो प्राथमिक शिक्षक भर्ती हैं, बात करें टीजीटी पीजीटी की, बात करें उच्च माध्यमिक की, प्रत्येक भर्तियां सिर्फ एक आयोग के द्वारा कराई जाएगी। बात बिल्कुल सही है। इसका प्रोफार्मा पिछले तीन साल पहले भी एक बार कहीं ना कहीं योगी सरकार ने उठाया था, लेकिन वो प्रस्ताव फिर खारिज हुआ था और ये पुनः प्रस्ताव जो है बनाकर मांगा गया है शासन से कि एक नए आयोग के गठन की बात की जा रही है। बात करें इस आयोग में क्या खास होने वाला है, तो इस आयोग के माध्यम से टेट का भी आयोजन होगा, सुपर टेट का भी आयोजन होगा, टीजीटी का भी आयोजन होगा, पीजीटी का भी, जितनी भी अब शिक्षक भर्तियां होगी प्रदेश में वो सभी इसी आयोग के द्वारा होंगी। और बता दें आपको कि जो टीजीटी की भर्तियां होने वाली थी, जिसके फॉर्म काफ़ी समय से फिल थे, उसके एग्जाम अभी नहीं हो पाएंगे, क्योंकि जब तक नए आयोग का गठन नहीं हो पाएगा तब तक टीजीटी और पीजीटी का जो परीक्षाएं हैं, जो एडमिट कार्ड इत्यादि हैं, वो सब पेंडिंग रहेंगे। तो पहले कहीं ना कहीं जो है नए आयोग का जब तक बनने का प्रारूप शुरू नहीं हो जाएगा तब तक टीजीटी पीजीटी सारी वैकेंसियाँ फंसती नजर आ रही हैं। डियर बात करें जो टेट के एक बटा चार अंक वाले मैटर की बात की जा रही है डियर, वो देखिए वो बात नई शिक्षा नीति जो दो हज़ार बीस है उसमें मेंशन्स है कि जो नई शिक्षा नीति के अनुसार प्राथमिक शिक्षक भर्ती आएगी उसमें टेट या सी टेट के एक बटा चार अंक जोड़े जा सकते हैं। लेकिन जो न्यूज़ें अभी वायरल हो रही हैं वो पूरी तरीके से निराधार हैं। ये, ये पुरानी न्यूज़ है, ये काफ़ी पहले एक बार न्यूज़ आई थी कि एक बटा चार अंक टेट के या सी टेट के नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती में मेरिट के रूप में जोड़े जाएंगे। अभी उसका कोई जो आधार है वो क्लियर नहीं है। बात जरूर की गई थी नई शिक्षा नीति में कि टेट और सी टेट के जो अंक हैं उनको वेटेज दिया जाएगा, एक बटा चार अंक उनके जोड़े जा सकते हैं, बात बिल्कुल स्पष्ट है।
लेकिन अब जब नया आयोग बनकर तैयार होगा तो देखने वाली बात होगी कि जो नया आयोग का गठन हो रहा है, क्या वो नई शिक्षा नीति के अनुरूप हो रहा है। अगर नई शिक्षा नीति के अनुरूप नए आयोग का गठन होगा डियर, तो हो सकता है कि निकट भविष्य में टेट या सीटेट के मार्क्स जोड़े जाएं। लेकिन फिलहाल जो भी एक बटा चार अंक वाली न्यूज वायरल हो रही है टेट सीटेट की, वो पूरी तरीके से फर्जी है, अभी उसकी पुष्टि नहीं हुई है। बात करें कि अगर नए आयोग के द्वारा और क्या कुछ बदलाव किए जा सकते हैं, तो ये फरवरी तक बात निकल कर सामने आएगी कि नए आयोग का किस प्रकार से ड्राफ्टिंग है, क्योंकि अभी इसमें वक्त लगेगा। और बता दी जो आने वाली 26 जनवरी है 2023 की, इसी में पूरे देश में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को लागू की जाएगी। तो हो सकता है कि नई शिक्षा नीति के आधार पर सेवा चयन आयोग बोर्ड का गठन किया जाए और टेट सीटेट के मार्क्स जोड़े जाएं। लेकिन अभी जो न्यूज वायरल हो रही है ये काफ़ी पुरानी न्यूज है डियर। बात करें प्राथमिक शिक्षक भर्ती के रास्ते की, तो आपकी स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं शिक्षा निदेशक बेसिक उत्तर प्रदेश लखनऊ द्वारा एक लेटर जारी किया गया है प्रत्येक राज्य के बीएसए, प्रत्येक जिले के बीएसए को, और उनसे ये मांगा गया है कि जो मार्च 2023 तक कितने पद किस किस विद्यालय में प्रधानाध्यापक के जूनियर में और प्राथमिक में सहाय सहायक अध्यापक के कितने पद रिक्त होंगे, पूरा डाटा मांगा जा रहा है। और इसका जो डाटा मांगने का कार्य है वो 13 जनवरी तक मेल के माध्यम से मांगा जा रहा है। तो कहीं ना कहीं जो ये डाटा पब्लिश कराया जा रहा है, मांगा जा रहा है डियर, ये नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का जो रास्ता है वो कहीं ना कहीं खुल रहा है, इसीलिए ये डाटा मांगा जा रहा है। ये बात बिल्कुल सत्य है। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों का जो ये एक बटा चार वाला मैटर था वो कंफर्म हुआ होगा। अब नए आयोग के गठन की जो बातें थी वो भी स्पष्ट हुई होंगी। अब बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश में बीएड के भविष्य की। देखिए डियर, जो मध्य प्रदेश में वर्ग थ्री की शिक्षक भर्ती हुई थी उसका जो चयन सूची है वो जारी हो गई है, लेकिन नियुक्ति पत्र भी किसी साथी को नहीं मिला है, क्योंकि वहाँ पर बीएड के छात्र भी पात्र किए गए हैं और कहीं ना कहीं जो डीएड होता है या जिसे आप बीएलएड या बीटीसी के नाम से कह सकते हैं वो भी इसमें पात्र थे। तो जो बीएड वाले साथी हैं उनके अगेंस्ट डीएलएड वालों ने कहीं ना कहीं जो केस था उसको रिस्टोर करवा लिए हैं और ये मामला आपको सुना जा रहा है कहाँ पर, सात फरवरी को जबलपुर हाई कोर्ट में इनका केस लग गया है, मध्य प्रदेश पर जो वर्ग थ्री की वैकेंसी है। तो आने वाली सात फरवरी को जबलपुर हाई कोर्ट में इसका मामला सुना जाएगा, क्योंकि डीएलएड ने केस को रिस्टोर करवा लिया है। हालांकि इसकी जो चयन सूची है वो पूरी तरीके से जारी हो चुकी है और काफ़ी ज़्यादा बीएड के छात्र इसमें चयनित भी हैं, लेकिन मामला चूंकि हाई कोर्ट में विचाराधीन हो गया है इसलिए भर्ती प्रक्रिया अभी पूरी तरीके से रुकी रहेगी। और सबसे बड़ा जो इसका मेन रीजन है वो बीएड पात्रता विवाद को लेकर के जो अर्ली हियरिंग के लिए एप्लीकेशंस कल डाली गई थी माननीय supreme court में, हालांकि वहां से अभी किसी भी प्रकार का कोई जवाब नहीं आया कि क्या सुनवाई 10 जनवरी के पहले भी हो पाएगी, लेकिन अब यही उम्मीदें हैं कि 10 जनवरी को ही ये केस सुना जाएगा, क्योंकि जलीकट्टू केस में अभी तक फंसे थे नरसिम्हा जी और कहीं ना कहीं जो जस्टिस सुधांशु धूलिया जी की बेंच में इस केस को सुना जाएगा।
और उम्मीदें यही हैं कि 10 जनवरी को ही अब इस केस की सुनवाई होगी, क्योंकि अर्ली हेयरिंग का एप्लीकेशन का अभी तक कोई रिस्पांस नहीं आया है माननीय supreme court के द्वारा। देखिए, जो एमपी वाला वर्ग थ्री का मैटर है वो इसी b.ed vs btc case के साथ कहीं ना कहीं आउटकम हो, हो जाएगा, ये उम्मीदें हैं। और चूंकि मामला सात फरवरी का है, उसके पहले जनवरी में ही b.ed vs btc case की सुनवाई होनी है, तो दस जनवरी का दिन काफ़ी अहम है, क्योंकि दस और ग्यारह जनवरी को काफ़ी ज़्यादा जो है सुनने के लिए टाइम भी एक्सटेंड किया गया है और टॉप टेन की सूची में इस केस को लिस्ट किया जा चुका है, यानी कि पहले दस केस में ही इस केस को सुना जाएगा और काफ़ी ज़्यादा वक्त दिया जाएगा इस केस को हैंडल करने में, क्योंकि ये पिछले कई सालों से ये केस विवादित है और जो जितने भी राज्यों की भर्तियाँ हैं पूरी तरीके से प्रभावित हैं, चाहे वो बिहार की सरकार की भर्ती अभी आई है, आपने देखा था बिहार में सातवें चरण की शिक्षक भर्ती चल रही है, उसमें पर भी प्रभावित होगी, क्योंकि वहां पर भी बीएड के छात्र पूरी तरीके से पात्र हैं। अगर प्राथमिक में बीएड supreme court के द्वारा हटाया जाता है तो पूरी तरीके से सारी जितने भी प्रदेश हैं वहां पर बीएड की जो स्थिति है वो कहीं ना कहीं प्राथमिक से हट जाएंगे, क्योंकि इसका जो निर्णय होगा वो प्रत्येक राज्य पर लागू हो जाएगा। डियर, ये दस जनवरी को कन्फर्म हो पाएगा कि कौन सा जो पक्ष है वो प्राथमिक में बरकरार रखे रहा रखा जाएगा, बीएड प्राथमिक बना रहेगा या कहीं ना कहीं सिर्फ दो वर्षीय पाठ्यक्रम बीटीसी, डीएलएड या डीएड को वरीयता देगा माननीय supreme court. ये आने वाली दस और ग्यारह जनवरी को कंफर्म हो पाएगा। आप लोगों की उम्मीद करता हूं कि सारे डाउट क्लियर हुए होंगे। अभी भी आपका कोई क्वेरी, कोई सवाल रह गया है, कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन कीजिएगा, उसका भी क्लेरिफिकेशन आपको तत्काल देंगे। और b.ed vs btc में आपकी क्या राय है, किस आधार पर कौन सा पक्ष जीत सकता है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, thank you.